दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपना Gmail Ka Password Kaise Change Kare. दोस्तों अगर आप भी अपना Gmail Ka Password Change करना चाहते हैं, Gmail id का password बदलना चाहते हैं, दोस्तों यहाँ पे कई लोगों को यहाँ पे Gmail id का password मालूम नहीं होता है। दोस्तों यहाँ पर जो है Gmail account तो बना लेते हैं लेकिन बाद में पासवर्ड को भूल जाते हैं। तो दोस्तों अगर आपको भी मालूम नहीं कि Gmail Ka Password कैसे चेंज किया जाता है तो फिर इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो Gmail Ka Password Change करना काफ़ी आसान है। चलिए मैं आपको बताता हूँ स्टेप बाय स्टेप, आपको भी बिल्कुल वीडियो को ध्यान से देखना है। सबसे पहले यहाँ पे आपको जो है Gmail Ka Password Change करने के लिए आपको अपने मोबाइल के सेटिंग में आ जाना है, ठीक है। मैं यहाँ पे अपना मोबाइल का सेटिंग ओपन करता हूँ। इसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पे गूगल का ऑप्शन दिखेगा, इस पर सिंपली क्लिक करना है। आपके सेटिंग में कहीं पर भी गूगल अकाउंट का भी ऑप्शन दिख जाएगा तो वहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे मैनेज your Google account का एक बटन दिखेगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करते हैं ना तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। आपको इधर थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और आपको एक सेक्रेटरी का एक बटन दिखेगा, यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पे जो है, अब दोस्तों आपको यहाँ पे एक पासवर्ड का बटन दिखेगा। मैंने कुछ दिन पहले ही इसको चेंज किया था, अभी मैं फिर से आप सभी को चेंज करके दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों आपको क्या करना है ना, यहाँ पे पासवर्ड के बटन पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे सेक्रेटरी के अंदर पासवर्ड का ऑप्शन दिख जाएगा, आप यहाँ पे बेसिकली आप क्लिक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड के बटन पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आपके सामने यहाँ पे आपका पासवर्ड पूछा जा रहा है, ठीक है। मुझे तो अपना पासवर्ड याद नहीं है तो मैं यहाँ पे कैसे डाल सकता हूँ, ठीक है। तो अब दोस्तों यहाँ पे पासवर्ड को चेंज करने के लिए आपको फॉरगेट पासवर्ड के बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे दिख रहा होगा, इस पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। मैंने क्लिक कर दिया है। अब यहाँ पे कुछ देर लोडिंग लेगा, थोड़ा सा वेट करना है और इसके बाद यहाँ पे आपसे जो है न्यू पासवर्ड और कंफर्म न्यू पासवर्ड का फिर से ऑप्शन आ जाता है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो है बिना ओल्ड पासवर्ड डाले ही आप यहाँ पे अपना एक नया पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं यहाँ पे इस दोनों में मैं अपना एक नया पासवर्ड फिलअप कर देता हूँ। तो पासवर्ड को फिलअप करने के बाद अब आपको यहाँ पे पासवर्ड को चेंज कैसे करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। इससे पहले अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, पासवर्ड को चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको चेंज पासवर्ड के नीचे बटन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद थोड़ा देर यहाँ पे लोडिंग लेगा और दोस्तों यहाँ पे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। गेट स्टार्ट के बटन पे क्लिक करने से पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है यहाँ पे पासवर्ड चेंज सक्सेसफुली, और दोस्तों आपका पासवर्ड चेंज हो चुका है। गेट स्टार्ट के बटन पे क्लिक कीजिए। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सिंपली बैक आना है और तो फाइनली आपका यहाँ पे Gmail id का पासवर्ड चेंज हो चुका है। और इसी प्रकार से आप भी अपना Gmail id का पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।